नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है उनतीस मई, सोमवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज़ बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। पेपर मामले में आईएएस गौरव अग्रवाल पर गिरी गाज। राजस्थान में आज भी आंधी व बारिश के आसार। केजरीवाल को समर्थन देने पर कांग्रेस की बैठक। कांग्रेस नेता आनंद शर्मा बोले, जनता को हकीकत भी दिखाएँ। और आखिरी सत्र में बचे हुए विधेयक लाएगी गहलोत सरकार। और अब खबरें विस्तार से। जेल में बंद आरपीएससी पेपर लीक के सरगना अनिल मीणा उर्फ शेर सिंह मीणा को पदोन्नति देने के मामले में राजस्थान के वरिष्ठ आईएएस अधिकारी गौरव अग्रवाल को राजस्थान सरकार ने एपीओ कर दिया है। माध्यमिक शिक्षा के निदेशक गौरव अग्रवाल को पदोन्नति दी गई थी। बड़ी बात यह है कि उसे शिक्षा विभाग ने बर्खास्त कर दिया था। इसके बावजूद उसे पदोन्नति सूची में शामिल किया गया। इस मामले में गौरव अग्रवाल की सफाई थी कि विभागीय डीपीसी मार्च में की गई थी, जबकि मीणा को अप्रैल में बर्खास्त किया गया। इस कारण ये गफलत हुई। निदेशालय स्तर पर सोमवार को मामले की जांच की जाएगी। राजस्थान में अंधड़ के साथ बारिश का दौर जारी है। पश्चिमी विक्षोभ के असर के कारण पिछले पाँच दिनों से लगातार बारिश का दौर बना हुआ है। इससे तापमान में भी गिरावट दर्ज की जा रही है। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर ने सोमवार को जोधपुर, अजमेर और जयपुर संभाग के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। इसके साथ तीस और इकतीस मई को कहीं कहीं भारी बारिश की संभावना है। विभाग ने अनुमान लगाया है कि अंधड़ एक बार फिर कोहराम मचा सकता है। अंधड़ का सबसे ज्यादा असर मध्य एवं पूर्वी राजस्थान में देखने को मिल सकता है। मौसम विभाग ने प्रदेश में 25 जिलों में अगले 24 घंटे में अंधड़ बारिश की आशंका जताई है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी ने आज दिल्ली और पंजाब के नेताओं के साथ बैठक की। इस बैठक में चर्चा की गई कि कांग्रेस को केंद्र के अध्यादेश के खिलाफ केजरीवाल की आम आदमी पार्टी का समर्थन करना चाहिए या नहीं। बैठक में दिल्ली के नेताओं ने कहा कि दिल्ली में आपके साथ कोई गठबंधन नहीं होना चाहिए। साथ ही नेताओं ने दिल्ली के अधिकारियों के ट्रांसफर और पोस्टिंग को लेकर केंद्र के अध्यादेश के खिलाफ आपका साथ देने से भी मना कर दिया है। कांग्रेस नेता आनंद शर्मा बोले, केंद्र सरकार के 9 साल पूरे होने की वर्षगांठ मनानी चाहिए, लेकिन सरकार जनता को हकीकत भी दिखाए। जो दावे किए जाते हैं हकीकत उससे अलग है। जो होना चाहिए था लेकिन नहीं हुआ, उसका जवाब देने का समय है। प्रजातंत्र में जनता का भरोसा वायदे, नीति, वचन देकर आते हैं, उसकी जवाबदेही बनती है। सदन के भीतर, राज्य में विधानसभाओं में और जनता की अदालत में जवाबदेही बनती है। राजस्थान की पंद्रहवीं विधानसभा का आखिरी सत्र जुलाई में आ सकता है। माना जा रहा है कि वर्तमान कांग्रेस सरकार का ये आखिरी सत्र होगा। ये सत्र पाँच से सात दिन चल सकता है। पाँच से ज़्यादा विधेयक भी लाए जा सकते हैं। विधानसभा सत्र पहले जून में बुलाए जाने की योजना थी, लेकिन अब सत्र इस तरह से बुलाए जाने की चर्चा चल रही है कि ये सत्र आखिरी हो। अगली सरकार के गठन तक छह माह की बाध्यता का चक्कर पड़े, जिससे किसी तरह का संवैधानिक संकट खड़ा न हो। अब सरकार इस आखिरी सत्र में बचे हुए विधेयक लाएगी।
अलवर जिला परिषद में एक और कनिष्ठ तकनीकी सहायक भर्ती घोटाला सामने आया है। इस भर्ती में उन लोगों को नौकरी दी गई है जिनको नौकरी से पाँच माह पहले ही ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री रमेश मीणा ने दोषी माना था। रकम वसूली के भी आदेश दिए थे। इन आदेशों की परिषद के अफसरों ने धज्जियाँ उड़ाते हुए पूरा खेल किया। हैरत की बात यह है कि मनरेगा के तहत हुई जेडीए की इन भर्तियों के आरोपियों की जानकारी डीएम को भी नहीं दी गई। अब ये प्रकरण एसओजी को भेजा गया है। भाजपा जयपुर शहर कार्य समिति की बैठक जवाहर नगर स्थित कार्यालय में आयोजित हुई। पहले सत्र में पार्टी के शहर अध्यक्ष राघव शर्मा और सांसद रामचरण बोहरा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के राजस्थान दौरे और तैयारियों को लेकर चर्चा की। साथ ही मंडल और वार्ड स्तर के कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों को ज़िम्मेदारी बांटी गई। वहीं दूसरे सत्र में पूर्व प्रदेशाध्यक्ष अरुण चतुर्वेदी ने राजनीतिक प्रस्ताव पर चर्चा की। चतुर्वेदी ने कहा कि भाजपा ने नौ वर्ष में देश में इतना परिवर्तन किया है कि व्यक्ति के विचार सकारात्मकता की ओर बढ़ रहे हैं। शाहरुख ने नए संसद भवन को लेकर पीएम मोदी और देशवासियों को बधाई दी है। हालाँकि महाराष्ट्र में विपक्ष के नेताओं को शाहरुख का ऐसा करना रास नहीं आया है। 28 मई को पीएम मोदी ने नई संसद भवन बिल्डिंग का उद्घाटन किया। इस मौके पर फ़िल्म इंडस्ट्री से भी काफ़ी लोगों ने प्रतिक्रिया दी। इसमें सबसे ज़्यादा चर्चा शाहरुख खान का रिएक्शन हुआ। शाहरुख ने नए संसद भवन को लेकर पीएम मोदी और देशवासियों को बधाई दी। हालाँकि अब कुछ लोगों को शाहरुख का ऐसा करना रास नहीं आया है। अलवर जिला प्रमुख बलवीर सिंह छिल्लर फिर विवादों में आ गए हैं। शनिवार रात वो सामान्य चिकित्सालय की इमरजेंसी में पहुँचे और एक सरकारी चिकित्सक के खड़े नहीं होने पर उन्हें खरी खरी ही नहीं सुनाई, बल्कि अभद्र व्यवहार भी किया। जिला प्रमुख शनिवार रात चिकित्सालय की इमरजेंसी में ड्यूटी पर मौजूद डॉक्टर गगनदीप सिंह के पास आए और बोले कि अभी एक मरीज़ सीने के दर्द की शिकायत लेकर आया था, वो कहाँ हैं? इस बीच जिला प्रमुख ने उन्हें नहीं पहचानने और खड़े नहीं होने पर चिकित्सक से अभद्र व्यवहार किया। छिल्लर ने डॉक्टर को तबादला करवाने की चेतावनी दी। झुंझुनू में यातायात पुलिस सख्ती और समझाइश का असर अब शहर में नज़र आने लगा है। विशेषकर दोपहिया वाहन चालकों में हेलमेट लगाने को लेकर जागरूकता बढ़ी है। हालाँकि शहर के पुराने इलाके में लोग हेलमेट लगाने से अभी भी कतराते हैं, लेकिन शहर के प्रमुख मार्गों पर निकलते समय लोग हेलमेट के साथ दिख रहे हैं। गौरतलब है कि हेलमेट को लेकर यातायात पुलिस की ओर से लगातार कार्रवाई और जागरूकता अभियान चलाने से आमजन अब हेलमेट को वज़न नहीं मान रहा है। झुंझुनू में बारिश और अंधड़ के कारण क्षेत्र में फल और सब्जियों में नुकसान हुआ है। लगातार हो रही बारिश और तापमान में कमी आने पर फ़सलों में रोगों का प्रकोप भी बढ़ रहा है। किसान अनूप सिंह शेखावत, मणकसास, सलाव कंवर, नंदलाल स्वामी, महिपाल सिंह, दिलीप सिंह सहित अन्य किसानों ने बताया कि तापमान कम रहने के कारण फल और सब्जियों में रोग और कीटों का अधिक प्रकोप रहा। किसान बजरंग सिंह और कमल कंवर मणकसास ने बताया कि फल मक्खी का अधिक प्रयोग होने के कारण किसानों को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ रहा है।
हिमाचल प्रदेश में मई में भी मौसम कूल कूल बना हुआ है। कई शहरों का पारा पाँच डिग्री से भी नीचे लुढ़क गया है। इसे देखते हुए हिमाचल के अलग अलग पर्यटन सैरगाहों पर आने वाले पर्यटकों को हल्के गर्म कपड़ों के साथ यहां आने की सलाह दी गई है। लाहौल स्पीति के कुकुम सैरी का न्यूनतम तापमान सबसे कम चार पॉइंट तीन डिग्री सेल्सियस और केलांग का पारा पाँच डिग्री सेल्सियस तक लुढ़क गया है। प्रदेश के अन्य शहरों में भी इसी तरह मिनिमम टेम्परेचर नॉर्मल से पाँच डिग्री तक कम चल रहा है। मौसम विभाग ने अगले एक सप्ताह तक मौसम खराब रहने का पूर्वानुमान लगाया है। राजस्थान सरकार ने लोगों को नए जिले की सौगात ही नहीं दी, बल्कि अब जिलों के संचालन के लिए लिपिक, इंजीनियर, चपरासी, ड्राइवर, सफाईकर्मी आदि पदों पर भर्तियां निकाली है। यानी अब लोगों को नौकरी मिलेंगी। इसकी शुरुआत खैरथल जिले से होने की तैयारी है। इस जिले के पंद्रह विभागों के पद सृजन का काम एक दो दिन में पूरा हो जाएगा। ये प्रस्ताव प्रदेश सरकार के पास जाएगा और वहां से रिक्तियां निकाली जाएंगी। जानकारों का कहना है कि एक ही जिले से करीब 600 लोगों को रोजगार मिलेगा। इस तरह दो जिलों में रिक्तियों की संख्या 1200 से ज़्यादा होंगी। चिकित्सकों से लेकर प्रशासनिक अधिकारी तक तैनात होंगे। अलवर जिले से कितना स्टाफ इन नए विभागों के संचालन के लिए लगाया जाएगा, इस पर भी प्लान लगभग तैयार हो गया है। अस्सी साल से अधिक उम्र के वरिष्ठ नागरिकों के पास आगामी विधानसभा चुनाव में घर से ही मतदान करने का विकल्प भी होगा। राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी प्रवीण गुप्ता ने बताया कि चुनाव आचार संहिता लगने के बाद व नामांकन की अंतिम तिथि से पहले बीएलओ अपने बूथ में ऐसे मतदाताओं के घर जाएगा। घर पर ही मतदान के लिए ऐसे मतदाता बीएलओ को फॉर्म बारह डी भर कर सहमति देंगे। गुप्ता ने बताया कि मतदान से पाँच दिन पहले पोलिंग पार्टी मतदाता के घर पहुंचकर पोलिंग बूथ स्थापित करेगी। घर में बूथ पर वरिष्ठ नागरिक के मतदान की वीडियोग्राफी होगी। गुप्ता ने बताया कि चुनाव आयोग ने एक्ट में संशोधन कर 80 पार उम्र के मतदाताओं को घर पर ही मतदान के विकल्प की सुविधा दी है। राजस्थान विधानसभा उपनेता प्रतिपक्ष व भाजपा पूर्व प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पुनिया अब उत्तर प्रदेश में केंद्र की मोदी सरकार पर प्रचार करेंगे। मोदी सरकार के नौ वर्ष के कार्यकाल पूरा होने को लेकर बने प्रवास कार्यक्रम के तहत उन्हें उत्तर प्रदेश की चार लोकसभा सीटों की जिम्मेदारी दी गई है। पुनिया ने बताया कि उन्हें उत्तर प्रदेश के संभल, मुरादाबाद, मैनपुरी और अमरोहा लोकसभा सीटों में केंद्र सरकार की जन कल्याणकारी नीतियों और उपलब्धियों को जनता तक पहुंचाने की जिम्मेदारी मिली है। इन क्षेत्रों में वे केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह के साथ प्रचार अभियान में रहेंगे। पुनिया का यूपी प्रवास जून माह में लगभग दस दिन का रहेगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।